हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम chapter nine data handling exercise 9.3 से क्वेश्चन नंबर थ्री सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, observe this bar graph which shows the marks obtained by Aziz in half yearly examination in different subjects. तो देखिए यहाँ पर एक बार ग्राफ दिया गया है। ये बार ग्राफ अजीज ने हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में अलग अलग सब्जेक्ट्स में कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं उन्हें दिखाता है। तो देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं Hindi, English, mathematics, science, social science, और यहाँ मार्क्स लिखे गए हैं टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी इस तरह से। आंसर द गिवन क्वेश्चंस। तो अब यहाँ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उनके आंसर देने हैं। ए पार्ट देखिए, पूछा गया what information does the bar graph give. पूछा गया है कि ये बार ग्राफ क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा है। तो ये बार ग्राफ क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा है? ये बार ग्राफ ये इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि अजीज ने हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में अलग अलग सब्जेक्ट्स में कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं। तो ए पार्ट का आंसर है the given bar graph shows the marks obtained by Aziz in half yearly examination in different subjects. तो ये बार ग्राफ अजीज ने हाफ ईयरली एग्जामिनेशन में अलग अलग सब्जेक्ट्स में कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं उन्हें दिखाता है। बी पार्ट देखिए, name the subject in which Aziz scored maximum marks. पूछा गया है कि उस सब्जेक्ट्स का नाम बताओ जिसमें अजीज ने सबसे ज़्यादा मार्क्स ऑब्टेन किए हैं। तो यहाँ पर देखिए हमें कैसे पता चलेगा, हम देखेंगे किस सब्जेक्ट के बार की हाइट ज़्यादा है। जिस सब्जेक्ट के बार की हाइट सबसे ज़्यादा होगी उस सब्जेक्ट में अजीज ने सबसे ज़्यादा मार्क्स ऑब्टेन करे हैं। तो यहाँ पर देखिए हिंदी का जो ये बार है इसकी हाइट इन सभी से ज़्यादा है, तो यानी हिंदी में अजीज ने सबसे ज़्यादा मार्क्स स्कोर किए हैं। तो बी पार्ट का आंसर है हिंदी। सी पार्ट देखिए, name the subjects in which he has scored minimum marks. अब पूछा गया है कि उस सब्जेक्ट का नाम बताइए जिसमें अजीज ने सबसे कम मार्क्स स्कोर किए हैं। तो देखिए ये पता करने के लिए हम ये देखेंगे कि किस सब्जेक्ट के बार की हाइट सबसे कम है। जिस सब्जेक्ट के बार की हाइट सबसे कम होगी उसी में अजीज ने सबसे कम मार्क्स स्कोर किए हैं। तो देखिए यहाँ पर सोशल स्टडीज़ का जो ये बार है इसकी हाइट इन सभी बार से कम है, तो यानी सोशल स्टडीज़ में उसने सबसे कम मार्क्स ऑब्टेन किए हैं। तो सी पार्ट का आंसर है सोशल स्टडीज़। डी पार्ट देखिए, state the name of the subjects and marks obtained in each of them. कहा गया है कि इन सब्जेक्ट्स में उसने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं वो लिखने हैं। तो सबसे पहले देखिए क्या है सब्जेक्ट हिंदी। तो हिंदी का बार देखिए कहाँ तक जा रहा है, एट्टी तक जा रहा है। तो यानी हिंदी में उसने एट्टी मार्क्स ऑब्टेन किए हैं। तो हिंदी में उसके कितने मार्क्स आए हैं, एट्टी। अब देखिए अगला सब्जेक्ट है इंग्लिश। इंग्लिश का बार देखिए कहाँ तक जा रहा है, ये जा रहा है सिक्सटी तक। तो इंग्लिश में उसने सिक्सटी मार्क्स ऑब्टेन किए हैं। तो इंग्लिश में सिक्सटी मार्क्स ऑब्टेन किए हैं। फिर देखिए अगला बार है मैथमेटिक्स का। तो मैथमेटिक्स में उसने कितने ऑब्टेन किए हैं, तो देखिए मैथमेटिक्स का ये बार कहाँ तक जा रहा है, ये जा रहा है सेवेंटी तक। तो मैथमेटिक्स में उसने सेवेंटी मार्क्स ऑब्टेन किए हैं। तो यहाँ हमने लिख दिया मैथमेटिक्स में उसने सेवेंटी मार्क्स ऑब्टेन किए हैं।
अब देखिए अगला सब्जेक्ट है साइंस। साइंस में उसने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए? देखिए साइंस का बार ये कहाँ तक जा रहा है, ये जा रहा है देखिए फिफ्टी तक। तो साइंस में उसने फिफ्टी मार्क्स ऑब्टेन किए। उसके बाद अगला सब्जेक्ट है सोशल स्टडीज़। सोशल स्टडीज़ में उसने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए? देखिए सोशल स्टडीज़ का बार कहाँ तक जा रहा है, ये जा रहा है फोर्टी तक। देखिए फोर्टी तक जा रहा है, तो सोशल स्टडीज़ में उसने फोर्टी मार्क्स ऑब्टेन किए हैं। साइंस में फिफ्टी और सोशल स्टडीज़ में फोर्टी। तो साइंस में उसने फिफ्टी मार्क्स ऑब्टेन किए और सोशल स्टडीज़ में फोर्टी। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर थ्री सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.